चक्रवाती तूफान यास बुधवार रात 75 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार की हवाओं और भारी बारिश के साथ झारखंड की सीमा में पहुँच गया। चक्रवात के कारण गुरुवार दोपहर तक तूफान के चलते कोल्हान इलाके में 90 किलोमीटर प्रति घंटे तक की रफ्तार से तेज हवाएँ चलने की आशंका है। चक्रवात के मद्देनजर राज्य में लोगों को अगले 24 घंटे घरों में ही रहने के लिए कहा गया और कोल्हान प्रमंडल के पूर्वी सिंहभूम, सरायकेला, पश्चिमी सिंहभूम, बोकारो के अलावा खूंटी और पश्चिमी सिंहभूम जिलों में निचले क्षेत्रों में रहने वाले लोगों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाने का काम लगातार जारी है। अब तक दस हजार से अधिक लोगों को सुरक्षित स्थानों तक पहुँचा दिया गया। देश में जानलेवा Coronavirus की दूसरी लहर बरकरार है। कई राज्य कोरोना Vaccine की कमी से जूझ रहे हैं। इस बीच अमेरिका की PHIZER कंपनी इसी साल भारत को 5 करोड़ टीके उपलब्ध कराने को तैयार हो चुकी है, लेकिन वह क्षतिपूर्ति सहित कुछ नियामकीय शर्तों में बड़ी छूट चाहती है। PHIZER ने कहा है कि भारत को 1 करोड़ टीके जुलाई में, 1 करोड़ अगस्त में और 2 करोड़ सितंबर और 1 करोड़ टीके अक्टूबर में उपलब्ध कराए जाएंगे। कंपनी ने कहा है कि वह केवल भारत सरकार से बात करेगी और टीकों का भुगतान भारत सरकार की तरफ से PHIZER इंडिया को करना होगा। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ स्वास्थ्य व्यवस्था का जायजा लेने के लिए 22 मई को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुलायम अखिलेश के गढ़ सैफई गए थे, जहां पर उन्होंने कोविड अस्पताल, ऑक्सीजन गैस प्लांट और गांव गीजा का भी निरीक्षण किया था। सैफई से लौटने के बाद समाजवादी पार्टी के एक कार्यकर्ता ने उस जगह को गंगा जल से शुद्ध किया, जहां पर सीएम योगी आदित्यनाथ ने अपने कदम रखे। इस घटना का वीडियो अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है और राजनीति भी इस वीडियो पर शुरू हो चुकी है। पूरा मामला आप इस रिपोर्ट में देखिए। कोविड प्रबंधन की व्यवस्था का जायजा लेने दो दिन पूर्व मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ मुलायम अखिलेश के गढ़ में पहुँचे थे। इसके बाद सोमवार को एक ऐसा वीडियो वायरल हुआ सोशल मीडिया पर, जिसने इटावा की सियासत को और गर्मा दिया है। दरअसल वीडियो में मैनपुरी जनपद का एक सपा कार्यकर्ता उस जगह को गंगा जल से शुद्धिकरण करते हुए नजर आ रहा है, जहां जहां सीएम योगी ने।